नवश्कार नागार जुरुमे संस्कित बगविद्जाले तरवनी दर्भंगा कामेशर सिंग दर्भंगा संस्कित विश्विद्जाले क्यांगी भूतिकाई सहाचारिया मैं वीर सनातन पोड़न दूराय विशय साहित पाठ्थ से सकह अविज्ञान साकुन तलस से पर्थमों प्रथम खंड़ा दिनांक अठारा चार दोहजार एकीस चात्रवाज साकुन तलस से प्रथम अंकस्य प्रथम अस्लूकस्य व्याख्या पठनियम अस्ति यह स्रिस्टी स्वेस्टु राध्या वहत्य विद्धियु तम्या अविर्याच भूत्रे एद्विकालं विधत्तह सृदि विसय गुनाया इस्थिताव्याप्य विश्वं यामाहु सरव वीज प्रकृति रितीया प्राणिनह प्राण वंतह रत्यक्षा भिह प्रपन्नस्तन भिरवतु वस्ताविरस्ताविरीश अनुवया या स्रस्टु आध्यांस्रिष्थि यह विदिहुतम् हविभःति याचहो त्रे एद्विकालं विधत्तह सुति विशय कुनाया विश्वं व्याप्य स्थिताप्याम सर्ववीज प्रकृत्ति रिती भाहु यया प्राणिनह प्राण वंता ताभी प्रत्थ अच्षावि प्रपन्नाह इशह वाह अवतू संस्कित जाक्षास्ति यह जलरूप तनु स्रस्टु वेध सह प्राम्मन आद्या प्रथमह स्रिस्ति दे सरकह या अग्णिमय तनु विदी हुतं अवनि हुतं हवी हब्दंबहती देवान प्रापयती याच्य होत्री हवन करत्री यजमान इश्ट्विकालं विधत्त कुरुतह सुति विशै गुण सप्त गुणाय वया आकाशरू पत्रनु विश्वम जगत व्याप्यसं बध्यस्थिता विद्यमान याम प्रथिवी रूपां मुर्ती सरववीज प्रक्रती सरवाध्या आदी कारणम इति वुद्धाह आभू प ताभी प्रतक्षाभी स्पस्ट प्रतक्ष मुर्तय अस्ठाभी अस्ट संख्याकाभी तनु भीख मुर्ति भी प्रपन्नह सम्मन्वितह इशह सिवह वह युश्मान सभाज नान अवतू रक्षतू टिप्मनि मस्ते यासरस्तू आद्यासरिस्टी जल अब एव ससजादो मनुवस्मिर्धी आपोवे इदम अग्णे सलील मासित सत्पत ब्रह्मना वायू तश्मात एव एतस्मात आत्पणा आकाशा आकाशा त वायू वायो रग्नी अग्ने राया हां या विदिवुतं हवी वहती जात वेदा देवेभ्योहप्यम वहत उस्रुती वेदोक्तेने विधानेन मैयद ह्युवते हवी देवाह पितरस्चे वतेन त्रिप्ता भवन्ती वे महावारत आधी परवता याच्या होत्री हवनकर्ता यद्मान यज्ञान उस्थाने सिवस्य अंसह भवती एद्वेकालं विधत्ता प्राता सायंग्वेकाले सुर्यस्चंदर्ता सूती विशै गुणा सब्त गुणकं मकासं तरक संग्र सभुमी विश्वतो वृत्वा अल्यत्ति स्थाद दसांगुलं रिगवेदाह अथात्माना सब्त गुणं गुणग्यह पदं विमानेन विगाह माना रगुवंस सर्ववीजप्रक्रति ही समस्त वीजानाम कारण मर्थात पृत्वी यमही भुमी भूतानाम शाष्वतिम्यो निरुच्चते मनो स्मिर्थी नवमध्यायस्च स्लोक अस्ति प्रानिनः प्राण वंत्र प्राणों अपाना समानों दान व्यासों चो वाय भाह मर कोशात वायू की मुर्तियां प्रतक्ष नहीं सब देवों अस्पर स्गुन से प्रतक्ष होते हैं ऐसे भगवान सीव की आठ मुर्तियां पहला सुरिय दूसरा जल तीसरा पिर्थवी चौथा अगने पाश्मा वायू छठा आकास साथ्मा ब्राम्वन और आठों अच्छंद्र हैं सूरियो जलम्मही वहैर वायूर आकास मेवच्च वहनी वायूर आकास मेवच्च दिक्षितो ब्राम्वन सुमह इत्योत्तरस्त्नवह स्मिर्ता विस्नो पुराण अवेही माम किंकरमस्ट मूर्ते कुम्भो देरम नाम विकुम्भी मित्रों रगुवन्स अवनी पवन गगन दहन तपन किरन यजमानम मै मूर्ती रस्टा वपी ध्यायांते मिम हर्ष चरितम ऐसा चर्चा जो है हर स्थ में भी अगठ मूर्तियों की आई है विश्नो पुराण में भी आई है रोगवन्स में भी आई है प्रपंतह इशह वह अवतू इन आठ मूर्तियों से युक्त भगवान शिव आपकी रक्षा करें या भगवान शिव का असनन करने से पत्रावली नामक नांदी पत्रवली नामक नांदी है यह प्रस्ण बहुत इन्पोटन है कि अविद्ण साकुन तलं का नांदी किस प्रकार का है तो पत्रवली नांदी है नांदी का महत्त है रंग विध्णो प entrepreneurship शांत्य अर्थम नान्दी मादव प्रियोजयेद यानिके विग्ण की शांती के लिए ऐसा प्रियोजन किया जाता है विशेश रूप से इस बार इस श्लोप में मैंने चर्चा की है या स्रस्तु आद्याह स्रिष्टि ही या पद सकुंतला का सुचक है या हवी वहती सकुंतल घरव की सुचना है या हो त्री अनसुय ऑवं प्रेयंबदा दो सक्यों का सूचक है सर्ववीज प्रकृदी भरत उत्पत्ति अधीती काश्यक इत्यादी की सुचित है प्राणिनह प्राणवंता नाटक का सुखांत होना भि सुचित है अलंकार प्राणिनह प्राणवंत में पुन रुक्त वदावाश अलंकार है यहां प्राणिनह का अर्थ चेतन तथा प्राणवंत का अर्थ जीव विरहता है अतपन रक्ती दोश नहीं है या स्रस्तु स्रिष्टी वहती विदिहुतम में छेक तथा वृत्यान प्राणवंत अलंकार है या पदेश्त्रिलिंग होने से नाईकाओं से युक्त नामक बैवार रूप आश्य प्रकट होने से है समाशोक्ति अलंकार है रस यहा स्रिंगार रस व्यंजित है गुण प्रशाद गुण है संद्डी यहा नाटक की निरवहन शंदी वरनित है छंद में और शात मैंकार यती होती है मघन रगन भगन नगन और तीन यगन होते हैं। साथ गनों से नाटक के साथ अंग की सूचना भी सूचित होती है। पिपञ्ची स्वरासव भाक्या वैदर्वी रितिया। करी दांश वैदर्वी रिति के कभी हैं जो दोसों से और सज्वक समस्त गुरु से गुम्भित वीना के समान सुखत वरनों से यक्त हो वही वैदर्वी रिति है। छात्रों यह संपुण रूप से जईस असलोग की व्याख्या की गई है जो जिसमें आप लोग को परिक्षा के दृष्टी कौन से भी यह असलोग अतिमहत्य प्रूण हैं इसे अस्मरण जरूर करेंगे करोना कोविड का यह दूरती यह चरन जो हम लोग के लिए बड़ा कश्ट दायक है परन्तु ऑनलाइन कख्षा आप लोग के लिए सुखद और सहज उपलब्द है इसका आप लाव उठाएं और मास्क जरूर लगाएं दोगस की दूरी बना कर रखें भीर भाड में ना जाए अत्यन तावस्थक कारे से ही निकलें करोना हारेगा भारत जीतेगा करोना हारेगा भारत जीतेगा